पिश्डे वर्गों, मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्प संककों के साथ साथ, गरीवों, मजदूरों, किसानों, वे पारियों, एब हम अन्य महनत कस लोगों का कोई खास विकास वे उठान नहीं हो सका है जिनके शाशनकाल को अब इने और जादा अजमानी की जरूरत नहीं है और इस संदर्म में मैं यहां विसेश कर दलितों, आदिवासियों, वे अन्य पिछडे वर्गों के लोगों को यह कहना चाहूंगी कि इने परम पूझे बाबा साथ डॉक्टर भीवरा वंबेटगर के अथक परयासों से यहां के राजिस्तान पर देश सहीत, पूरे देश में, खास कर सरकारी नोकरियों में, जो भी आरक्षन के सुविधाय मिली हैं, तो उसे यहां सुरू से ही, इन वर्गों के प्रती, हीन वे जातिवादी मांसित्ता रखने वाली सभी विरोधी पार्टियां प्रभाभ हीन बनाने में, वे ऐसे धीरे-धीरे खतम करने के भी पूरी-पूरी कोशिस में लगी हुई हैं, यही मुखे वज़े हैं, कि देश में लंबे अर्षे तर, जहां राज करने वाली कांग अभी तक भी पूरा नहीं किया हैं, और इस मामले में लगबग यही खराब इस्तिती हमें यहां आपके राजिस्तान परदेश में भी देखने के लिए मिल रही हैं, इसके साथ ही इसले कुछ वर्सों से, खास कर कांग्रेस में डीजेपी की अंद्रूनी मिली भगत से, प्रभावी ही बना दिया गया है, जिसे प्रभावी बनाने के लिए अभी भी हमारी पार्टी को संसत के अंदर वे भार भी काफी कड़ा संगर्स करना पढ़ा है, और अब तो इन वर्गों के लोगों को प्राइवेट सेक्टर में आरक्षन दिये जाने की विवस्ता किये बिना ही केंद्र वे राज्य सरकारों के भी जादा तरकारिये यहां प्राइवेट सेक्टर के जरिये ही देश के अधिकांस, बड़े-बड़े पुझी पतियों वे धन्ना सेटों को ही दिये जारे हैं, जिसके कारण ही अब पूरे देश में इन वर्गों के लोगों को आरक किश्ड़े वर्गों के लोग भी काफी बुरी तरह से परभावी धो रहे हैं, हलाके अन्यकिश्ड़े वर्गों के लोगों को इस खास बात को भी ध्यान में रग कर जरूर चलना चाहिए, ति इने भाते सविधान के तहट आरक्षन दिये जाने के लिए केंद्र में कांग वर्गों के प्रती भी अपनी हीन वर्जातिवादी मानसिक्ता के चलते हुए इसे लागों नहीं किया था, और फिर इसे लागों करवाने के लिए हमारी पार्टी को पूरे देश भर में काफी कड़ा संगर्श्मी करना पड़ा है, इतना ही नहीं, बलकि इस पार्टी के सा साथ, कांगरेस पार्टी के साथ साथ, बीजे पीवी ये नहीं चाहती थी, कि देश में इन वर्गों के हितों में, यानि कि अन्य पिष्डे वर्गों के हितों में, मंडल कमिशन की रिपोर्ट लागू हो, और इने भी पूरे देश में, ऐसी वेस्टी की तरह, आरक्षन की सुमिध हमिले, और इस समंद में, वैसे आप लोगों को ये भी मालूम है, जब बीजे पी के अठर प्रयासों से केंद्र में, सिरी बीपी सिंग की रही सरकार ने, इन वर्गों की मंडल कमिशन की रिपोर्ट को लागू कर दिया था, तो तब फिर उस समय इनको भार से समर् दे रही, भारते जनता पार्टी ने, इनकी सरकार को जादा दिन तक नहीं चलने दिया था, फिर इनोंने पूरे देश भर में, इसके विरोध में, धर्ना प्रदर्शन आदी भी खूब किया था, इसके साथ साथ, उस समय बीएस्पी के अठक परियासों से ही, फिर इन वर् भारते सविधान के मूल निर्माता, परम पूझे बाबा साथ, डॉक्टर भीमराव अंबेडगर को भी, इसी सिरी बीपी सिंग की सरकार में ही, भारत रतन की उपादी से सम्मानित किया गया था, अर्थात केंद्र में रही, कांग्रेसी सरकार ने, इनको इस उपादी से सम मानित नहीं किया था, इसके साथ ही, अब इनोंने खास कर, धलितों, आदिवासियों, वे अन्य पिछडे वर्गों के हित में, बने कानूनों को भी, काफी हद तक परभाव ही नहीं बना दिया है, जिससे इन पर जुर्म जाकी, करने वाले लोगों का, अब मनोबल और भी ज जादा बढ़ गया है, इसी परकार हमें पूरे देश में, मुस्लिम, वे अन्य धार्मिक अल्प संक्यत समाथ के लोगों की भी, हालत कोई खास अच्छी नजर नहीं आती है, जिसका काफी कुछ खुलासा केंदर सरकार की सच्चा कमेटी की रिपोर्ट में भी किया गया है, जिस पर केंदर में ना तो पूर्पी रही कांग्रेशी सरकार ने और ना ही वर्तमान भाजपा सरकार ने भी कोई विसेज ध्यान दिया है, इन वर्गों के साथ साथ अपर कास्ट समाथ में से, खास कर गरीब लोगों की भी हालत पूरे देश में अभी तक भी यहां काफी ज्यादा खराब वे द्यानी बनी हुई है, जिसे खास ध्यान में रखकर ही, थिर हमारी पार्टी में या मुस्लिम वे अन्य धार्मी अल्प संक्यत समाज के लोगों के साथ साथ, अपर कास्ट समाज में से, गरीब लोगों को भी आर्थिक अधार पर अलग से आरक्षन दि भी उठाया गया है, जिस पर केंद्र में ना तो कांविस्पार्टी की रई सरकार ने और ना ही अब बर्तमान बीजिपी की सरकार ने भी अभी तख भी इसका कोई संग्यान लिया है, इसके इलावा देश के अन्य परदेशों की तरह आपके राजिस्तान परदेश में भी स समाज में से विसेज कर यहां गरीब, मजदूर, किसान, करमचारी, वेपारी एब अन्य महनत का स्लोग भी अपनी विभीर समस्याओं को लेकर अभी भी हमें काफी जादा दुखी वेपेड़ी थी नजर आते हैं और इनमें किसान लोग तो यहां सबसे जादा दुखी वेपर कारों की लगातार चली आ रही गलत आर्थिक नितियों वे गलत कारे परनाली की वज़े से अब यहां पूरे देश में गरीबी, बेरोजगारी, एब महंगाई आधी भी काफी जादा बड़ी है और खासकर डीजल, पैट्रोल, वेरसोई गैस आधी की वर्तमान में पिछले कुछ दिनों से लगातार बढ़ रही कीमतों ने तो अब यहां लोगों को और भी जादा मुश्किल में डाल लिया है, अब हलाके चुनाब के दुरान में इनकी थोड़ी कीमते कम हुई है, चुनाब से पहले काफी इनकी कीमते बढ़ गई थी, और जैसे ही चुनाब खतम ह हो जाएगा, तो फिर से डीजर्ट पैट्रोन वर रसोई गैस की कीमते आपको बढ़ती हुई नजर आएंगी, जिससे यहां आपका खुद का अपना राजिस्तान परदेश भी प्रभावी थोरा है, इसके इलावा केंद्र सरकार दुवारा, इनकी बिना पूरी त्यारी के खासकर नोट बंदी, अब हम GST के लिए गई फैसले से तो अब यहां देश की अधिकान जनता बहुत ज़्यादा दुखी है, जिससे देश की अर्थ व्यवस्ता पर भी काफी ज़्यादा बुरा परवाव पढ़ा है, हलाके इस मामले में सुरू से ही हमारी पाटी केंद्र वे राजे सरकारों से भी हर स्तर पर ऐसी निती अपनाने की लगातार ये मांग करती आ रही है कि देश में कुछ गिने चुने फुन्जी पतियों वे धन्ना सेटों का विकास होने की बजाए या गरीब वे आमाद्वी का ही विकास होना चाहिए तबी सही माइने में जहां की जन्ता अपनी गरीबी बेरोजगारी महंगाई वे अपनी अन्य और सभी समस्याओं से भी काफी हद तक मुक्ति पा सकती है इसके साथ ही जहां तक आपके राजिस्तान परदेश सहीद पूरे देश में गरीबी एबम बेरोजगारी को दूर करने का स्वाल है तो इस मामले में केंदर में अधिकांस रही जाने के इन योजनाव से ना तो यहां की गरीबी एबम बेरोजगारी दूर हुई है और नहीं आम जन्ता की गरीबी एबम बेरोजगारी में कोई खास कमी आई है इसके साथ पिछले कुछ वर्सों से अपने देश में वरस्ता चार भी हरस्तर पर काफी ज़्यादा बड़ा है जिससे आपका अपना खुद का राजिस्तान परदेश भी अचूता नहीं रहा है लेकिन इन सबका मुख्य कारण हमारी पार्टी आजादी के बाद से लिकर अब तक केंद्र वर्देश के अधिकांस राज्यों में तथा आपके खुद के अपने राजिस्तान परदेश में भी ज़्यादा तर सकता यहां गलत पार्टियों में से खास कर कांग्रेश में बीज करती हैं क्योंकि आजादी के बाद से लिकर अभी तक लगभग यह सभी विरोधी पार्टियां केंद्र वर्देश के अधिकांस राज्यों में भी ज़्यादा तर यहां बड़े-बड़े पुझी पतियों में धन्ना सेटों की ही आर्ठिक मदद से सब्ता में आती रही हैं और सक्ता में आजाने के बाद फिर ये पार्टियां अधिकतर मामलों में अपने आर्चे वे अन्ने सभी नितियां या आम जंता की समस्याओं को दूर करने के साब से त्यार नहीं करती हैं बलकि देश के उन बड़े-बड़े पुझी पतियों वे धन्ना सेटों को ही फाइ अधिकांस नितिया त्यार करती हैं जिनके धन्न वे बल से चुनाम लड़कर जादतर ये पाठियां केंदर वेराजों में तथा आपके अपने खुद के परदेश में भी अभी तटवी या सत्ता में आती रही हैं जिसके कारण ही अप पूरे देश में आपके खुद के स्याओं को लेकर काफी जादा दुखी वे परेशान ही नजर आते हैं जबकि पूरे देश में भाउजन समाच पार्टी ही अकेली एक ऐसी पार्टी है जो विरोधी पार्टीों की तरां देश के बड़े-बड़े पुझी पतियों रधन्ना सेटों की आर्थिक मदस से नही बल्कि अपनी पार्टी के ही आम कारे करताओं की आर्थिक मदस से चुनाब लड़कर या केंद्र वेराज्यों की सक्ता में आना चाहते हैं ताकि हमारी पार्टी सक्ता में आने के बाद फिर बिना किसी दवाब के वे आजाद होकर सर्व समाज के लोगों की सभी समस्यों का समाधान करके उने हर मामने में वे हर स्टर पर या खुशाल बना सके और इसी अधार पर चलकर अबादी के एसाब से देश के सबसे बड़े परदेश अर्थात उत्तर परदेश में चार बार हमारी पार्टी ने अपने निर्थित में जहां सरकार बनाई है और हमने अपनी सबी चारों रही सरकारों में अपनी पार्टी की विचारधारा एवन सिद्धानतों के तहर चल कर वैसे तो वहां सर्व समाज के हितों का पूरा पूरा ध्यान रखा है लेकिन सभी मामलों में प्राख्रिक्ता पहले हमने वहां सर्व समाज में से विसेश कर उन दलितों, आदिवासियों, पिछडे वर्गों, मुस्लिम वै अन्य धार में खल्प सिंचत समाज के लोगों को दी है जिनकी वहां हर मामले में वे हर स्कारपर दिरोधी पार्टियों की रही सरकारों में उनकी हीन, जातिवादी, संकिर्ण वे पूंजी वादी सोचोने के कारण काफित ज़्यादा उप्रेक्षा की गई है इसके साथ ही हमने उत्तर प्रदेश में दूसरे पार्टियों की तरह खासकर वहां गरीब अबं बेरोधगार लोगों को मामूली साथ बेरोधगारी भत्ताना देकर उन्हें बड़ी तदाद में सरकारी वे गैर सरकारी छेत्रों में इस्ताई रोजगार भी उपलब कराए हैं इसके इलाबा हमारी रही सरकार ने वहां गरीबों, मजदूरों, किसानों, वकीलों, करमचारियों, छात्रों, युवाओं, महलाओं, वेपारियों एबं अन्ने कारोबार में लगे लोगों के हितों में भी अनेकों महत्रपूण एबं इत्यासिक कारिये की हैं जिनसे परकार की कोई जुर्म जाती आदी भी नहीं होने भी है और इस मामले में हमारी रई सरकार ने वहाँ जुर्म जाती करने वाले लोगों को बिना कोई देरी किये हुए उन्हें तुरंत ही जेल की सलाकों के अंदर भीडा है जहां मेरी सरकार में उनकी सही वे असली जगा होती है और इतना ही नहीं बलकि हमारी रई सरकार ने यहाँ देश में धरली तैवम अन्य पिछले वर्गों में समय समय पर जन में अपने महान संतों गुर्मों वे महां पुर्षुआदी को भी विभिन रूपों में पहली बार पूरा पूरा आदर सम्मान दिया हैं, जिने विरोधी पार्टियों के लोग अभी तक भी असानी से पचा नहीं पा रहे हैं, इस परकार उत्तर प्रदेश में हमारी पार्टी ने अपने सभी चारो रेज साशन खाल के दुरान अपनी पार्टी की सर्व जन हिताय, वे सर्व सुखाय के नितियों के अधार पर चल कर ही, वे हर मामले में वे हर स्तर पर सर्व समाज के लोगों को काफी बहतरी सरकार भी है, और यदि आप लोग भी यहां अपने राजिस्तान प्रदेश में आम जन हित्ते ऐसे ही कारिय करना चाहते हैं, अपनी गरीबी अबं में भी खुद अपनी पार्टी की ही सरकार बनानी होगी, और जब आपके राजिस्तान प्रदेश में हमारी पार्टी की यह सरकार बन जाती हैं, तब फिर हमारी पार्टी की सरकार उतर प्रदेश की तरह यहां के राजिस्तान प्रदेश में भी हर मामले में वे हर स्तर पर स सर्वजन हिताय, वे सर्वजन सुखाय की नितियों पर अधारिती सरकार चलाएगी, इसके साथ ही आपके परदेश की वे आमजन हिस से जुड़ी जो भी आस्तानी समस्याई होंगी, तो फिर उन्हें भी दूर करने का हर संभव पूरा-पूरा प्रयास किया जाएगा, लेकिन इस सरकारियों को करने के लिए अब आप लोगों को यहाँ अपनी पूरकी सरकार बनाना बहुत जरूरी है, जिसके लिए अब आप लोगों को बोट फढ़ने तक, यहां सभी विरोदी पार्टियों के साम, दाम, दंड, भेज, आधी हत्कंदों से भी जरूर साथधान देन जैसे इस समंद में वैसे आप लोगों को ये मालूम है कि चुनाब होने से कुछ समय पहले और चुनाब के दुरान भी अधिकांस क्या विरोधी पाटियां अपने अपने पक्ष में हवा बनाने के लिए खास कर मीडिया वे ओपीनियन पोल एवं सर्वेयादी का जो बड़े पेमाने पर इस्तेमान करती हैं तो इनसे भी आप लोगों को तिल्कुल भी गुम्रा नहीं होना है इसके साथ ही आप लोगों को पूर्ब की तरह इस चुनाव में भी विरोधी पाटियों के जारी किये गए उनके परलोबन भरे चुनाबी घोसना पत्रों के बैकावे में भी कताई नहीं आना है जिने ये पाटियां चुनाव खतम होने के बाद जादा तर तर किनारी कर देती हैं अर्था ठंडे बस्ते में ही डाल देती हैं जैसे सन 2014 में देश में पिछले लोगसभा के हुए आम चुनाव में बीजे पी वे खासकर सिरी नरेंदर मोधी ने अप पासकार गरीब लोगों को ये कहा था कि केंदर में बीजे पी की सरकार बनने पर सो दिनों के अंदर अंदर ही देश के हर गरीब परिवार के परतेश सदस्य को 15 से 20 लाख रूपे के इसाब से उन्हें आठिक मदद के रूपे दिये जाएंगे जिसे लोने अब अपनी सरका के लगभग पांच वर्स पूरे हो जाने पर भी साड़े चार बार सो गया पांच वर्स पूरे हो जाने वाले हैं तो अपने इस लंबी इस पूरे लगभग पूरे समय के अंदर भी अपने इस परलोबन भरे चुनाबी वाइदे को अभी तक भी पूरा नहीं किया है अन्य चुनावी वाइदों का भी इनका यही हाल रहा है और आप लोगों को और इस मामले में लगभग यह जो चुनावी खोसना पत्रों को सत्ता में आने के बाद लागू करने के मामले में लगभग यही रवया हमें केंद्र वेराजों में झाल